आप सभी भक्तजनों को साल की अंतिम पूर्णिमा की शुभकामनाएँ। आज देर रात्रि अपने घर पर सरलतम तरीके से इन उपायों में से एक उपाय भी कर लेते हैं ना, तो निश्चित ही भाग्य सुधरता है और माँ लक्ष्मी, श्री हरि विष्णु और महादेव की कृपा घर परिवार पर बनी रहती है। कब कैसे करे, किस स्वरूप में करे, ध्यान से सुनिए। सर्दी अपने चरम सीमा पर है, शारीरिक विकृतियां भी रहती हैं, तो क्यों ना घर पर ही इन उपायों को कर लिया जाए। यह उपाय साधारण सरल नहीं है, इनसे अनंत गुना फलों की प्राप्ति होती है। गुरु जी के पास लाखों पत्र ऐसे आते हैं जिनमें स्पष्ट तौर पर लिखा हुआ होता है कि जो नामुमकिन था, जिसे जो है इस संसार में व्याप्त मनुष्य नहीं कर पाते, उसे हमारी आस्था और महादेव की भक्ति ने सफल किया है। तो आप भी पूर्ण विश्वास से इन उपायों को करने का प्रयत्न करें, भाग्य खुलेगा और जीवन निश्चित ही सुखमय होगा। प्रथम उपाय देर न करते हुए शुरू करते हैं, जिसमें गुरुजी कहते हैं रुद्राक्ष। आज रात्रि तक आपके घर के आसपास ही चंद्र देवता जब दर्शन होना, पूर्णिमा की रात में तो बड़ी आसानी से दर्शन हो जाते हैं। तो आप सभी के जो बच्चे पढ़ाई में मन नहीं लगाते हैं, एकाग्रचित्त नहीं है, या जो है प्रतियोगी परीक्षा में उन्हें सफलता प्राप्त नहीं हो रही है, जीवन में उनके दुख दरिद्रता निरंतर बढ़ रही है, तो आप सभी को रुद्राक्ष एक मुखी हो, दो मुखी हो, कैसा भी हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। रात्रि को जब चंद्र देवता दिखे ना, तो आप सभी को रुद्राक्ष के छेद से अर्थात छिद्र से जो है उस व्यक्ति को आवश्यक रूप से चंद्रमा के दर्शन कराने हैं। एकाग्र चित्तता बढ़ेगी और कहीं ना कहीं हर कार्य में पड़ा हुआ याद होगा और निरंतर सफलता बच्चे कदम चूमेंगे। देर न करते हुए प्रथम उपाय जान लिया, अब बात कर लेते हैं दूसरे उपाय की। दूसरा उपाय आप सभी जानते होंगे, इन दिनों रोग बहुत फैल रहे हैं, सर्दी, जुकाम, नज़र बाधा, कोई दुर्घटना, किसी का कुछ किया कराया या दवाइयाँ खाकर दिन की शुरुआत होती है। तो आज सरलतम तरीका आपको रात्रि में अपने घर पर ही अपने घर के दरवाजे पर करना है। आप इन उपायों को विश्वास से करें, सत्य पाएंगे। आप गुरु जी की आवाज़ में भी सुन सकते हैं। आप सभी को करीब करीब थोड़ा सा चावल लेने हैं, एक मुट्ठी के आसपास ले, कम ले, कोई गिनने की आवश्यकता नहीं है। एक पीपल का पत्ता ले लीजिए, ठीक है। पीपल का पत्ता ले लिया है और थोड़ा सा चावल ले लिए। पीपल के पत्ते के ऊपर चावल का दाना रख लीजिए। अब आप सभी इन चावल के दानों को पीपल के पत्ते के ऊपर रखकर मेरे रोग पूर्ण रूप से कट जाए, मेरे जीवन में जो दुख दरिद्रता है, मानसिक और शारीरिक परेशानी है, वह दूर हो, यह प्रार्थना करते हुए चावल के दानों को सबसे पहले अपने नेत्रों से लगाए। थोड़ा सा गुरुजी कहते हैं सूंघ लीजिए। उसके बाद जो है पीपल के पत्ते पर चावल रखकर अपने ऊपर से या जो है बच्चे, बड़े, बूढ़े कोई भी बीमार हैं, कोई भी परेशानी है, उनके ऊपर से उतारा कर लीजिए। अब यहाँ पर गुरुजी ने यह तो नहीं कहा कि इतनी बार उतारा करें, अब आपकी इच्छा है एंटी क्लॉक आप सात बार उतारा करें या इक्कीस बार उतारा करें। आप सभी को यह उतारा कर कर Shree Shivay नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप कर कर घर के दरवाजे बाहर रखेंगे तो कोई उठा ले जाएगा, तो अंदर की तरफ का जो दरवाज़ा होगा उसके दाईं तरफ आप सभी को पीपल के पत्ते के ऊपर चावल रखकर छोड़ देने हैं। पूरी रात रखकर छोड़ दीजिए। दूसरे दिन आप सभी उस पीपल के पत्ते पर जो चावल रखे हैं उन्हें उठाकर किसी भी बहती हुई नदी या पानी के स्थान पर प्रवाहित कर सकते हैं। अगर आसपास नदी नहीं है कोई दिक्कत की बात नहीं है, किसी मंदिर में नल लगा हुआ है तो वहाँ पर नदी के भाव से आप सभी प्रवाहित कर दीजिए। यह बात हो गई दो सरलतम उपाय की जो आपको ज़रूर से करना है। कोई भी चीज़ समझ में ना आए ना पूछ लीजिएगा, आपका अपना चैनल है, सभी सवालों के जवाब आप प्राप्त तुरंत करेंगे। मन में दुविधा न रखें, कोई चीज़ गलत ना करें। चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज के पावन पवित्र दिन पर आप सभी कमेंट्स के द्वारा Shree Shivay नमस्तुभ्यम या हर हर महादेव जरूर से लिखिएगा। भाग्य प्रबल होगा, दुख दरिद्रता का नाश होगा। दो उपाय हमने जान लिए, अब जान लेते हैं तीसरा उपाय। जैसे कि आप सभी जानते होंगे, आज का दिन, आज का उपाय बहुत फलकारी है, बहुत श्रेष्ठ है, सब कार्यों की सिद्धि में सहायक है। आप सभी जो है गुरुजी कहते हैं आज चंद्रमा की रोशनी में एक सरसों के तेल का दीपक लगाएं। यह उपाय खास तौर पर आपके चेहरे पर दाग धब्बे हैं, पिंपल है या सफ़ेद चमड़ी पड़ गई है, स्किन से संबंधित कोई भी परेशानी है, उसके लिए आपको करना है। चंद्रमा की रोशनी में आपको सरसों के तेल का एक दीपक जलाना है। जब चंद्रमा आपको दिख जाए, अब सरसों के तेल की कालिख निकलेगी तो उससे आपको काजल बना लेना है। दीपक के ऊपर थोड़ी सी छोटी कोई थाली रखें जिससे कि यह काजल के रूप में बन जाए। इसकी जो, जो बाती होगी उसमें से कालिख निकलती है, वह काजल आपको कर लेना है। गुरुजी कहते हैं चंद्रमा की रोशनी में रात्रि को ही या दूसरे दिन से आप सभी को इसमें देसी घी मिलाकर, गौ माता का घी मिलाकर, जहाँ पर दाग धब्बे हैं और जो है कोई भी परेशानी है स्किन से संबंधित, उस स्थान पर आप सभी को पूर्ण रूप से जो है Shree Shivay नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करते हुए लेपन कर लेना है। धीरे धीरे देखेंगे कि झाइयाँ खत्म हो रही हैं, चेहरे पर जो दाग धब्बे हैं, सफ़ेद चमड़ी पड़ गई है, वह पूर्ण रूप से खत्म होती हुई आपको प्रतीत होनी आरंभ हो जाएगी। तो यह बात हो गई तीन सरल सर्वश्रेष्ठ उपाय की, चुनकर कर लीजिएगा,
निश्चित ही आपको लाभ होगा। यह बात हो गई सरल उपाय की। इसके अलावा अन्य उपाय भी हैं। गुरुजी लंबे समय से अपनी कथा नियमित रूप से सुना रहे हैं जन कल्याण के लिए और साथ के साथ कई उपाय भी उन वीडियोज़ में बताते हैं। आप सभी जानते होंगे कथा के दौरान, तो उन वीडियोस को कथा में से सुनकर ही आप सभी तक प्रयत्न करते हैं सुंदर सरल उपाय को पहुंचाने का। गुरुजी कहते हैं आज शाम को अगर आपको समय प्राप्त हो जाए, घर के मंदिर में शिवलिंग विराजमान है, तो आप सभी को आज धन संबंधी परेशानी को दूर करने के लिए मात्र एक कमल गट्टा लेना है।
कमल गट्टा जो कि कमल पुष्प का बीज होता है उसे जल के पात्र में आपको डाल देना है। साथ के साथ पांच बेलपत्र भी डालिएगा। बेलपत्र ध्यान रहे कटी फटी टूटी फूटी ना हो, साफ सुथरी पांच बेलपत्र लेनी है। शिव पर चढ़ी हुई भी ले सकते हैं। आप सभी को चंद्रेश्वर महादेव का नाम लेकर मेरे जीवन में जो शारीरिक, मानसिक और धन की परेशानी है वह दूर हो जाए, यह प्रार्थना करते हुए आप सभी को चंद्रेश्वर महादेव का नाम लेकर जल के पात्र में जो कमल गट्टा और पांच बेलपत्र डाली है कि हे प्रभु इस पावन पवित्र दिन पर सब कामना सिद्ध हो, यह कहते हुए आप सभी को सुंदर भाव से शिवलिंग पर यह जल का लोटा समर्पित कर देना है। आज के दिन किया गया कोई भी कार्य धन संबंधी परेशानी को दूर करता है और सदा सर्वदा खुशियों के भंडार भर देता है। तो देर रात्रि तक कर लीजिएगा, निश्चित ही भाग्य खुल जाएगा। यह बात हो गई सरल से उपाय की। आज कोशिश करें विशेष दीपदान करने का। आज अन वो अन्नपूर्णा जयंती भी है, मुझे ध्यान में कम आ रहा है, तो अन्नपूर्णा जयंती है तो माँ अन्नपूर्णा के नाम का एक दीपक लगाएं। घर के मंदिर में महालक्ष्मी के नाम का दीप प्रज्वलित करें। घर के दरवाजे पर माँ तुलसी चंद्र देवता के निमित्त दीपदान करें। संभव हो पीपल वृक्ष की जड़ में दीपक लगाएं। अनंत गुना आपको इससे फलों की प्राप्ति होगी। आज का दिन साधारण सरल नहीं है। आज के दिन घर पर खीर बनानी चाहिए। घर पर चावल और दूध की खीर जिसमें एक चुटकी केसर या एक चुटकी हल्दी डालकर माँ लक्ष्मी को भोग लगाकर आप उसे जो है प्रसाद स्वरूप में ग्रहण करते हैं तो बहुत शुभ होता है। इस खीर को श्री हरि विष्णु और श्री महादेव को भी भोग लगाएं, ऐसी मान्यता है। इससे चंद्रमा की कुंडली में स्थिति मजबूत होती है। चंद्रमा मन मस्तिष्क के कारक के रूप में जाने जाते हैं और इस प्रसाद को भोग लगाने के एक डेढ़ घंटे के भीतर ही प्रसाद उठा लेना चाहिए। इस भोग को आप सभी को आवश्यक रूप से सभी भक्तजनों में वितरित करना चाहिए। घर के सदस्यों को प्रसाद रूप में ग्रहण करना चाहिए। आज घर में खीर बनाना, माँ लक्ष्मी को भोग लगाना बहुत शुभता के कारक के स्वरूप में जाना जाता है। इस तरह से यह जानकारी थी, वीडियो है, उचित उपयोगी रहता है तो कृपया लाइक करें, शेयर करें। इनमें से जो उपाय सरल लगे, सुदृढ़ लगे, शाम के समय करने का प्रयत्न करें। माता रानी महादेव खुशियों के भंडार भरे, यही प्रार्थना करते हैं।